तो इसकी एहमियत जो है बहुती रेलिवेंट है और कहा जाए हिंदी में प्रासंगिक है क्योंकि जो इंडो इसलाम में कल्चर की हम बात करते हैं तो इसमें आर्किटेक्ट्चर बहुत बड़ा पहली होता है तो यह मौजुदा लोगो है जो यह इसका मोटिफ है मोटिफ या से यह दो शुरू हुआ था मुगल दौर में बाश्याद अकबर के टाइम तो बाश्याद बाकिछ सबसे कहा जाए हुआ है वह हुमायू स्टॉंप दिली ने हैुमायू का मखबरा है वह बाश्याद अकबर नहीं कामिर किया था तो उस जगह पे इसको बहुत चेह इसतमाल दुनिया में तमाम तहजीब है उसमें इस ओक्टरग्राम की एहमियत है हिंदुस्तानी तहजीब में भी है और जो हम कहे आते हैं जूडियो क्रिश्टिन रिलिजिन जो जैसे इसलाम, जूज, यहूदी और क्रिश्टियनिटी जो एक मिडली इसके लाकिस आया है तो वहाँ पे भी इसकी आहमियत पाई गए इसलाम की रोशनी में देखें तो खास्ताव सब पुरान को हिप्स करने का जो एक तरीखा था तो उसमें इस ऑक्ताग्राम पे डिजाइन पे डिस्ट्रिब्यूट कर दी आते थे पुरान को साथ चैप्स में भाग उनकी आयतों को रबल हिज्ब के तरीखे में इसको डाला जाता था और उसको याद करने का यह असान तरीखा होता था पर दूसरा जो कैलिग्राफी है जो यूरली मुस्लिम आर्ट है इसलामिक आर्ट है क्यों कि वो सिफ पुरान की आयतों को शेप और शकल में आप बना सकते हैं कैलिग्राफी के तरू इसलाम में पेंटिंग और शेप क्रेट करना किसी की शकल मनाना मना है तो कैलिग्राफी की थूरू आप चीजों को बना सकते हैं उसमें पुरान शरीफ की आयतों लिखा जाता है तो उस केलिग्राफी की आर्ट में हर आयत जब एंड होती है तो उस आयत के एंड का फुल स्टॉफ विराम होता है वो यही मोटिफ यह जो लोगों में जो दिख रहा है ऑक्टग्राम इसी शकल का होता है तो ये रेलेवेंस हमने की पाई तो इसलिए इसको इसको इस्तेमाल किया